नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। Metal Stocks में काफी शानदार तेजी बनी हुई है और एक एक दिन में छह छह सात सात परसेंट भाग रहे हैं ये स्टॉक्स। सबसे पहले मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूं तो Hind Copper, जिसमें बहुत ही बड़ी तेजी आई है रिसेंट डेज में। अगर स्टॉक की बात करें तो ये स्टॉक आपके लिए तीन सौ साठ रुपए के ऊपर निकल गया है। केवल एक हफ्ते की बात करूं मैं तो बीस परसेंट की रैली दे चुका है और एक महीने की बात करूं तो सोचो आप कितनी भागा होगा स्टॉक, पैंतालीस परसेंट, यानी एक महीने में पैंतालीस परसेंट भाग चुका है स्टॉक। हिंदुस्तान जिंक की बात करें अगर तो यहां भी बड़ी तेजी बनी है। हिंदुस्तान जिंक का शेयर सवा चार सौ रुपए के ऊपर निकल गया है। एक हफ्ते की बात करूं तो अट्ठाईस परसेंट की रैली आई है यहाँ, और एक महीने की बात करूं तो ऑलमोस्ट यहां भी फोर्टी परसेंट की रैली आपके लिए बन चुकी है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करते हैं Vedanta, जो कि इसी की पेरेंट कंपनी है। अगर Vedanta के बारे में बात करी जाए तो ये स्टॉक एक महीने में आपके लिए पैंतालीस परसेंट भागा है और एक हफ्ते में ये स्टॉक आपके लिए बाईस परसेंट भागा है। अगले स्टॉक की तरफ बढ़े आगे, अगर सेल, ये छोटे स्टील काउंटर जो है इनके बारे में देखें तो सेल का शेयर एक हफ्ते में आठ परसेंट की रैली देता हुआ दिखाया और एक महीने में इकतीस परसेंट भागा है। और भी स्टॉक के बारे में बात करूं अगर मैं नेल्को यानी नेशनल एल्यूमिनियम के बारे में बात करते हैं एक बार, ये कितना चला है आपके लिए, तो ये कुछ ऐसे स्टॉक हैं जिनमें बहुत ही बड़ी तेजी बनी है। नेशनल एल्यूमिनियम एक महीने में ऑलमोस्ट तीस परसेंट, इनफैक्ट यहाँ पे थोड़ी कम तेजी है, बीस परसेंट की तेजी है और एक हफ्ते में दो परसेंट ऊपर है। लेकिन अगर मैं चार्ट थोड़ा सा स्ट्रेच कर दूं, बड़ा कर दूं, तो तीन महीने में पैंतीस परसेंट और छह महीने में नब्बे परसेंट। तो कोई पहले चल गया है, कोई बाद में चल रहा है, लेकिन चल सारे के सारे मेटल काउंटर्स रहे हैं। अब ये क्यों चल रहे हैं इसके बारे में भी बात करेंगे। एक बार जिंदाल पावर की बात करते हैं, क्योंकि पूरा का पूरा मेटल पैक ही ऊपर जा रहा है। इन स्टॉक्स में पैसा कितना बड़ा बन रहा है वो मैं आप सभी के साथ बस शेयर करना चाहता हूँ। जिंदाल पावर की बात करी जाए अगर, तो यहाँ आपके लिए एक हफ्ते में कुछ रिटर्न्स नहीं है, लेकिन एक महीने में सत्रह परसेंट, तीन महीने में देखा जाए तो इक्कीस परसेंट, छः महीने में अगर लोएस्ट पॉइंट से काउंट करूँ तो पचास और नॉर्मल तीस परसेंट। तो यहाँ पे उतना कोई बड़ा मूव नहीं आया, लेकिन ये लॉन्ग टर्म का एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर शेयर साबित हुआ है। फॉर एन एग्जाम्पल दो साल में वन सिक्सटी थ्री परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं, पाँच साल में चार सौ परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं इस स्टॉक ने। तो काफ़ी बड़ी रैली में रहा है ये स्टॉक और वैल्यूएशन टर्म्स में केवल सिक्सटीन के पीई पे है। वहीं टाटा स्टील जो सबके रडार पे रहता है, इसके भी बढ़िया रैली बनी है, इसमें भी बढ़िया रिटर्न्स बने हैं, पूरे टाटा ग्रुप में ही अच्छे बने हैं। एक महीने की बात करूं तो लगभग पंद्रह परसेंट, तीन महीने की बात करूं तो चौबीस परसेंट और छह महीने की बात करें लोएस्ट पॉइंट से चालीस परसेंट। बड़ी दिग्गज कंपनी जेएसडब्ल्यू स्टील के बारे में बात करते हैं एक बार।
स्टील सेक्टर में मेरे को ये सबसे टॉप क्लास कंपनी लगती है। हालांकि रिटर्न्स इसने कुछ खास नहीं बनाए अपने अपने इन्वेस्टर्स के लिए, बीते एक महीने में 10-11 परसेंट के रिटर्न्स ही हैं बस। अब सवाल ये उठता है कि ये तेजी आ क्यों रही है, कितनी और यहाँ से कैरी हो सकती है, कौन से स्टॉक पे नजर बनानी चाहिए। तो देखिए, तेजी आने के पीछे दो बड़े कारण हैं। पहला जो स्क्रीन पे दिख रहा है, बेस कमोडिटी प्राइसेस। चाहे आप कोई भी धातु उठा के देख लो, अपने हाईएस्ट पॉइंट पे ही खड़ा हो गया है, इस समय ट्रेड कर रहा है। आप जिंक देख लो, एल्यूमिनियम देख लो, सिल्वर देख लो, आप आप कोई भी मेटल उठा के देखो, सब में तेजी बन रही है। अब क्यों बन रही है ये कोई मत पूछो, बस बन रही है। साइकिल आ रहा है, कोई कुछ कह देगा, कोई कुछ कह देगा, लेकिन तेजी है। असली रीजन पता नहीं। आगे एक दूसरी जो बड़ी पॉजिटिव चीज है वो ये है कि चाइना से स्टिमुलस की अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट कभी भी आ सकती है, उम्मीद लगाई जा रही है। तो चाइना से अगर स्टिमुलस आता है तो अपने आप में इन स्टॉक्स के लिए बड़ा पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि चाइना मेटल्स के लिए सबसे बड़ा कंज्यूमर है और प्रोड्यूसर भी है, तो इन कंपनीज को बड़ा बेनिफिट होता है। अब दूसरा सवाल ये कि यहां से कौन से स्टॉक पे बेट किया जा सकता है, कौन से स्टॉक में पैसा बन सकता है मेटल काउंटर से। तो देखो, मेटल्स पे मैं ज्यादा बात करता नहीं हूं, इन्वेस्टमेंट पर्पज से मेरे को दो तीन स्टॉक्स ही पसंद आते हैं मेटल्स में। एक एल्यूमिनियम काउंटर से हिंडाल्को मेरे को सही लगता है, अच्छा लगता है लॉन्ग टर्म के लिए। मैं यहाँ से एंट्री नहीं बोल रहा हूँ, मैं ऐसे ही नॉर्मली आपके साथ सजेस्ट कर रहा हूँ अपना व्यू। एंड लॉन्ग टर्म के लिए मेरे को जीएसडब्ल्यू स्टील भी अच्छा लगता है। लॉन्ग टर्म के लिए मेरे को मेटल में Hind Copper अच्छा लगता है, बट उसके वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेच हो गए हैं इस समय, तो मैं उस पर भी आपको क्लियर अलर्ट भी करना चाहूँगा। बाकी मेटल्स में जिंदाल पावर भी अच्छा कर रहा है, बाकी मेरे को कुछ खास कोई अच्छा लगता नहीं है। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक short and simple metal stocks पे वीडियो थी। सारे के सारे शेयर्स जरूर चल रहे हैं, लेकिन जो भी खरीदारी कर रहा है वो थोड़ा सोच समझ के कीजिएगा, स्टॉप लॉस के साथ कीजिएगा। लॉन्ग टर्म में निवेश कर रहे हो तो लिमिटेड पैसा लगाइएगा, सो that आप बाय ऑन डिप्स कर सको। बाकी आप खुद समझदार हो, सोच समझ के ही बस निवेश कीजिएगा, क्योंकि आप उड़ते हुए तीर में पैसा लगा रहे हो। यहाँ से और तेजी बन सकती है डेफिनेटली, बट ऐसा ना हो कि आप टॉप पॉइंट पे लगा दें, वापस नीचे आए, वो नीचे जो आ रहा है उसमें आपकी वेल्थ डिस्ट्रॉय हो जाए। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.